नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Trick Point में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में कौन सी जनजाति द्वारा कौन सा उत्सव मनाया जाता है इसको Trick के माध्यम से याद करने वाले हैं। मैं आपको बता दूं कि इस टॉपिक को मैंने ऐसे ही अपने मन से नहीं ले लिया है, बल्कि इससे संबंधित एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं जो कि आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहे हैं। और इतने ही प्रश्न नहीं हैं बल्कि बहुत सारे प्रश्न इस टॉपिक से संबंधित पूछे गए हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे कि ये जो टॉपिक है आपका पूरी तरह से कंप्लीट हो सके। तो देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ड्री महोत्सव की। ये मनाया जाता है आपातानी समुदाय द्वारा। कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर देखिए ड्री को कर लेते हैं डरी, डरने की बात हो रही है, और आपातानी में आपको शब्द मिल जाएगा पत्नी, मतलब पत्नी यानी वाइफ की बात हो रही है। तो आपने देखा होगा बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि अपनी वाइफ से यानी पत्नी से डरते हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि ड्री महोत्सव जो है वो आपातानी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है मायोकी उत्सव, जो कि आपातानी समुदाय द्वारा ही मनाया जाता है। तो इससे पहले मैंने आपको बताया कि बहुत सारे लोग जो हैं वो पत्नी से डरते हैं, तो इस तरीके से हम लोगों ने ड्री महोत्सव याद किया था। तो वह क्या सोचते होंगे कि जो पत्नी है वो कहाँ चली जाए, मायके चली जाए, तो मायका फॉर मायोकी। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि मायोकी उत्सव जो है ये भी आपातानी समुदाय द्वारा ही मनाया जाता है। फिर अगला है मीमकूट उत्सव, और ये मनाया जाता है कुकी समुदाय द्वारा। तो कैसे याद रखेंगे, मीमकूट को याद करने के लिए कर लेते हैं मॉम कूट, यानी मॉम जो है वो बच्चों को कूट रही हैं, तो जाहिर सी बात है बच्चे क्या करेंगे, की की करेंगे, रोएंगे, तो की की फॉर कुकी। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि मीमकूट उत्सव जो है वो कुकी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है भगोरिया उत्सव, और ये मनाया जाता है भील समुदाय द्वारा। तो भगोरिया में आपको भांग शब्द मिल जाएगा, और भांग अगर कोई पी लेगा तो जाहिर सी बात है जब तक उसका नशा रहेगा तो चीज़ों को भूल जाएगा, तो भूल फॉर भील। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो भगोरिया उत्सव है ये भील समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है मी डैम मीफी उत्सव, और ये मनाया जाता है अहोम समुदाय द्वारा। यहाँ पर देखिए मी डैम मीफी, तो मी डैम को कर लेते हैं मैडम, ठीक है। तो मैडम क्या करती हैं, बच्चों को होमवर्क देती हैं। होमवर्क से होम शब्द आपको याद आ जाएगा, होम फॉर अहोम। तो याद रखिएगा मी डैम मीफी जो उत्सव है ये अहोम समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो अगर अभी तक आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग वीडियो की भावना में खो जाते हो तो लाइक नहीं करते हो, तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सरहुल उत्सव, और ये मनाया जाता है उरांव और मुंडा समुदाय द्वारा। तो कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर देखिए सरहुल में आपको शब्द मिल जाएगा सर और राहु। तो आपको पता है राहु का सर काट दिया गया था तो उसका सर बस उड़ता है क्योंकि उतना अमर हो गया था, तो सर उड़ता है, उड़ना फॉर उराव याद हो जाएगा। और सर जो है मुंडा भी होता है, जिनके बाल झड़ जाते हैं तो सर क्या होता है, मुंडा हो जाता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि सरहुल उत्सव जो है वो उराव और मुंडा समुदाय द्वारा मनाया जाता है।
नेक्स्ट है याक छम उत्सव और ये मनाया जाता है भूटिया समुदाय द्वारा। तो याक छम में यहाँ पर छम छम कर लेते हैं, तो आपने देखा होगा भूतिया स्थान जो होता है वहाँ पर छम छम जैसी आवाज़ आती है। आपने फिल्मों में देखा होगा जैसे भूतिया बंगला होते हैं तो वहाँ पर पायल के छम छम की आवाज़ बजती रहती है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि याक छम उत्सव जो है वो भूटिया समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है चूफाट उत्सव और ये लेपचा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो चूफाट, फाट शब्द यहाँ पर लिखा हो, लेपचा को कर लेते हैं लेप पैसा, लेपचा लेप पैसा। तो जाहिर सी बात है पैसा इंसान नहीं ले पाएगा अगर उसकी जो जेब है नहीं पॉकेट है फटी हुई, तो जाहिर सी बात है पॉकेट फटी होगी तो ले पैसा नहीं कर पाएगा, मतलब पैसा नहीं ले पाएगा। तो चूफाट उत्सव जो है ये लेपचा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है लाहो उत्सव और ये मनाया जाता है जैंतिया समुदाय द्वारा। तो कैसे याद रखेंगे, लाहू को कर लेते हैं लहू और जयंतिया में जातियां शब्द मिल जाएगा। तो आपको पता है सबके लहू एक जैसे होते हैं, लहू से जातियों का विभाजन नहीं हो सकता। अगर लहू निकाल के देखें, ब्लड निकाल के देखें तो उसमें जातियां नहीं दिखेंगी। जातियां जो हैं इंसानों द्वारा बनाई गई हैं। आपने नाना पाटेकर की फिल्मों में भी ऐसे डायलॉग सुने होंगे या फिर बहुत सारी फिल्मों में भी ऐसे डायलॉग बोले जाते हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि लहू से जातियाँ विभाजित नहीं होती हैं। तो लाहो जो महोत्सव है जयंतिया समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर जो अगला उत्सव है वो है सोहराई उत्सव और ये मनाया जाता है संथाल द्वारा। तो कैसे याद रखेंगे, सोहराई को कर लेते हैं सही राह, सोहराई सही राह। तो सही राह कौन दिखाते हैं, संत दिखाते हैं। तो संत फॉर संथाल। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो सोहराई उत्सव है वो संथाल जनजाति द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है सागा दावा उत्सव और ये मनाया जाता है बौद्धों द्वारा यानी बौद्ध समुदाय द्वारा। तो यहाँ पर देखिए दा वा लिखा हुआ है, तो दावा को कर लें वा दा, तो वा दा यानी बौद्ध शब्द हो जाएगा, है ना, वा धा वा धा, तो बौद्ध। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि सागा दावा जो उत्सव है वो बौद्ध समुदाय द्वारा मनाया जाता है, क्योंकि जो वा दा शब्द लिखा हुआ है अगर उसको पढ़ेंगे तो उल्टा पढ़ेंगे दावा को तो हो जाएगा बौद्ध। फिर अगला है चेराबो उत्सव और ये मनाया जाता है मैतई समुदाय द्वारा। तो चेराबो को यहाँ पर कर लेते हैं चोर आवो, यानी चोर बोल रहा है कि आऊं, तो जाहिर सी बात है हर कोई यही बोलेगा मत आओ, है ना। तो मत आओ फॉर मैतई। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि मत आई यानी मैतई समुदाय द्वारा चेराबो उत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट है खान महोत्सव और ये मनाया जाता है मिजी समुदाय द्वारा। तो कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर देखिए खान की बात हो रही है, खान नॉर्मली मुस्लिम को भी बोलते हैं ना, मुस्लिम लोग खान लिखते हैं। तो यहाँ पर मिजी के बाद एक शब्द लिखते हैं दा, तो क्या हो जाएगा मिजिद यानी मस्जिद। तो मस्जिद में खान लोग जाते हैं, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि खान महोत्सव जो है वो मिजी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला जो उत्सव है वो है एओलिंग उत्सव और ये मनाया जाता है कोन्याक समुदाय द्वारा। तो एओलिंग में ए के बाद ओली शब्द मिल जाएगा, मतलब ओला। और आपको पता है जब ओला पड़ता है ऊपर से बर्फबारी होती है तो लोग कोने में छिप जाते हैं, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि ये कोन्याक समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला जो है वो है गान नगाई उत्सव और ये मनाया जाता है जेलियांग समुदाय द्वारा। तो गान नगाई, गान को कर लेते हैं गन, गन जिसके पास होगी बिना लाइसेंस की तो जाहिर सी बात है उसको जेल जाना पड़ेगा, तो जेल फॉर जेलियांग समुदाय। तो याद रखिएगा यह उत्सव किसके द्वारा मनाया जाता है, जेलियांग समुदाय के द्वारा मनाया जाता है। फिर जो अगला उत्सव है वो है तुलुनी उत्सव और ये मनाया जाता है सूमी नागा द्वारा। तो यहाँ पर देखिए सूमी को कर लेते हैं स्विमिंग और तुलू को कर लेते हैं ताला शब्द लिखा हुआ है, बस बा जोड़ देना है ना को हटाकर तो हो जाएगा तालाब। ठीक है, तो तालाब में क्या करेंगे, स्विमिंग करेंगे। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो तुलुनी उत्सव है वो सुमी नागा द्वारा मनाया जाता है। ठीक है, या फिर यहाँ पर तुलू शब्द लिखा हुआ है, तुलू को कर लेते हैं टुल्लू। टुल्लू एक पंप होता है जो कि अक्सर जो स्विमिंग पूल होते हैं उनके पानी को निकालने के लिए उपयोग किया जाता है। जब पानी गंदा हो जाता है तो उसको निकाल देते हैं, तो वहाँ पर स्विमिंग करते हैं स्विमिंग पूल में, तो स्विमिंग से सुमी नागा आपको याद होने वाला है। फिर अगला है साद्र सुकर उत्सव और ये मनाया जाता है जैंतिया समुदाय द्वारा। तो साद्र को शूद्र करते हैं, तो शूद्र एक प्रकार की जातियां हैं, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो साद्र सुकर उत्सव है ये जैंतिया समुदाय द्वारा मनाया जाता है। इससे पहले हम लोगों ने लाहो उत्सव भी याद किया था और मैंने आपको बताया था लहू यानी ब्लड से जातियों का विभाजन नहीं होता है। ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं हेगा हेगा उत्सव की और ये मनाया जाता है जेलियांग समुदाय द्वारा। तो जेलियांग में जेल शब्द आपको मिल जाएगा, हेगा को कर लेते हैं हैंगा, मतलब हैंग करना, तो हैंग किल डेथ मतलब किसी को लटका कर मारने की बात हो रही है, तो फांसी की बात हो रही है, तो जाहिर सी बात है फांसी कहाँ होती है, जेल में होती है। तो आप ऐसे याद रखिएगा हेगा हेगा उत्सव जो है वो जेलियांग समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है वाणेश्वर महोत्सव और ये मनाया जाता है भील समुदाय द्वारा। तो जनजाति वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि भारत का बहादुर धनुष पुरुष किसे बोलते हैं, भील समुदाय के लोगों को बोलते हैं। तो बहादुर धनुष पुरुष, धनुष है तो बाण भी होगा, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि वाणेश्वर महोत्सव जो है वो भील जनजाति द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला मोध बेटा उत्सव और ये टोडा जनजाति द्वारा मनाया जाता है। तो मोधा बेटा, बेटा शब्द लिखा हो, बेटा को छोरा भी बोलते हैं, बेटा छोरा, छोरा टोड़ा, दोनों मैच करेंगे, छोरा टोड़ा। ठीक है, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि मोध बेटा उत्सव जो है वो तोड़ा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है मोपिल उत्सव और ये मनाया जाता है गालो समुदाय द्वारा। तो मोपिल, पिल को करना है पिघल, ठीक है, घा शब्द लिखेंगे तो पिघल हो जाएगा, तो पिघलना और गलाना है ना, एक ही चीज़ हो गई ना, मतलब किसी भी चीज़ को पिघला देना या फिर गला देना, लोहे को जैसे पिघला या फिर गला देते हैं, तो आप ऐसे याद रखिएगा मोपिल उत्सव जो है वो गालो समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है रोंग कर उत्सव और ये कार्बी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो रोंग कर, कर फॉर कार्बी, कर कार्बी, तो याद रखिएगा रोंगकर उत्सव जो है ये कार्बी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है तोरंग उत्सव और ये मनाया जाता है मोनपा समुदाय द्वारा। तो मोनपा में आपको शब्द मिल जाएगा मून, मून मतलब चंद्रमा होता है, तो चांद है तो तारे भी होंगे, तारा फॉर तोरंग, ठीक है, यहाँ पर तोरा तारा शब्द मिल जाएगा आपको स्टार्टिंग में, तो याद रखिएगा तोरंग जो महोत्सव है ये मोनपा समुदाय द्वारा मनाया जाता है।
फिर अगला जो उत्सव है वो है नाग क्रेम उत्सव और ये खासी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए नाग क्रेम, तो अगर नाग के चक्कर में कोई फंस गया ना, मान लीजिए कोई घर के अंदर है, नाग दरवाजे से इंटर कर रहा है, तो एकदम वो चुपचाप खड़ा रहेगा। मतलब उसको अगर खांसी भी आ रही ना तो फिर वो खांसेगा नहीं, जबकि उसको पता है कि नाक को सुनाई नहीं देता, वो कंपन महसूस करता है, फिर भी खांसी आ रही तो खांसेगा नहीं, उसको रोक लेगा क्योंकि नाग आ रहा है। तो आप ऐसे याद रखिएगा, नाग क्रेम उत्सव जो है ये खांसी समुदाय का महत्वपूर्ण उत्सव है। नेक्स्ट है वंगला उत्सव और ये मनाया जाता है गारो समुदाय द्वारा। तो वंगला से एक सॉन्ग आपने सुना होगा कि बंगला मोटर कार दिला दे, एक नहीं दो चार दिला दे, है ना, शायद अदनान समी ने गाया है, बहुत पुराना गाना है, मुझे अभी याद आ रहा है तो मैंने आपको बता दिया। तो वंगला मोटर कार, मोटर कार मतलब गाड़ी की बात हो रही है, मोटर कार गाड़ी है, गाड़ी फॉर गारो समुदाय। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो वंगला उत्सव है ये गारो समुदाय का महत्वपूर्ण उत्सव है। और वंगला जो है एक लोक नृत्य भी है, तो लोक नृत्य वाले वीडियो मैंने आपको बता दिया है, है ना, कि कौन सा लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है, ये चीज़ मैंने आपको अच्छे से Trick के माध्यम से भी याद करवा दी है। तो मेघालय का है वंगला और आपको पता है गारो, खासी, जयंतिया ये सब की सब मेघालय की महत्वपूर्ण जनजातियां हैं। जनजातियां भी मैंने आपको अच्छे से याद करवाया हुआ है, ठीक है। तो अगर आपने उन दोनों वीडियो को नहीं देखा ना तो उनकी लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। फिर बात कर लेते हैं कांग यात्रा कुट उत्सव की और ये मनाया जाता है मैतेई समुदाय द्वारा। तो काग की यात्रा हो रही है, मान लीजिए कौवों की यात्रा हो रही है, तो जाहिर सी बात है कोई भी उनको बुलाना नहीं चाहेगा, क्योंकि कांव कांव करते हुए निकलेंगे, मतलब कि पूरा का पूरा ऐसा बोले कि उनकी जो आवाज़ कड़वी होती है तो लोग सुनना पसंद नहीं करेंगे। तो हर कोई क्या बोलेगा कि इधर मत आई, है ना, कागों की यात्रा हो रही तो बोले इधर मत आई, मत आई फॉर मैतई। तो याद रखिएगा कांग यात्रा कुट उत्सव जो है ये मैतई समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है लाई हरोबा उत्सव और ये भी मैतई समुदाय द्वारा ही मनाया जाता है। तो लाई की बात हो रही है, लाई आपने खाया होगा, चूरा का बनता है ना, चूरा और गुड़ का मिक्स करके बनाया जाता है। तो कैसी होती है लाई? मीठी होती है, तो मीठी फॉर मैतई, मीठी मैतई। तो आपको ऐसे याद हो जाएगा कि लाई हरोबा उत्सव जो है ये मैतई समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है कैला पौध उत्सव और ये मनाया जाता है कोडव समुदाय द्वारा। तो सीधा सा कैला पौध का आपको अर्थ समझना है। कैला का मतलब होता है अस्त्र शस्त्र और पौध का मतलब होता है त्योहार यानी उत्सव। तो कैला का मतलब क्या है? अस्त्र शस्त्र से, और यहाँ पर कोड़ाव में आपको शब्द मिल जाएगा कोड़ा, तो कोड़ा भी एक अस्त्र शस्त्र है, है ना, कोड़े से भी मारा जाता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि ये कोड़ा समुदाय का महत्वपूर्ण उत्सव है। फिर अगला है करगा उत्सव और ये मनाया जाता है थिंगला समुदाय द्वारा। तो यहाँ पर देखिए कर गा यानी कर की बात हुई, कर मतलब टैक्स। तो आपको पता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि टैक्स की चोरी करते हैं, मतलब सरकार को क्या करते हैं, ठेंगा दिखाते हैं।
कर की चोरी करके सरकार को ठिंगा दिखाते हैं, तो ठिंगा फॉर थिंगला समुदाय। तो आप ऐसे याद रखिएगा जो करगा उत्सव है वो थिंगला समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है रसेनवा उत्सव, और ये बैगा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो रसेनवा में आपको एक शब्द मिल जाएगा क्या? रस। और आपको पता है रस जो है तितलियां चूसती हैं फूलों से और भौरे भी चूसते हैं। तो रस कहाँ मिलता है? बाग में मिलता है, गार्डन में, जहाँ पर फूल खिले हों। तो बाग फॉर बैगा समुदाय। तो याद रखिएगा कि यह उत्सव बैगा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है मेघनाथ उत्सव, और ये मनाया जाता है गोंड समुदाय द्वारा। तो मेघनाथ यानी मेघ का नाथ है, मेघ का स्वामी है। तो मेघ का स्वामी है यानी गॉड है, भगवान है ना। मेघ का कौन है? गॉड है, नाथ है, स्वामी है, गॉड मतलब गोंड समुदाय। तो याद रखिएगा मेघनाथ उत्सव जो है गोंड समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है मड़ई उत्सव, और ये भी गोंड समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो मड़ई में डा शब्द को हटा दें अगर भी इससे, तो क्या हो जाएगा? मई यानी माई। और माई क्या है? गॉड है, है ना। कोई भी माई का नाम ले लें, लक्ष्मी मैया, पार्वती मैया, काली माता। तो माई क्या है? गॉड है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि मड़ई उत्सव जो है ये गोंड समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है लोकू उत्सव, और ये मनाया जाता है नॉक्टो समुदाय द्वारा। तो लौकू को याद करने के लिए कर लेते हैं लौकन यानी लखन, ठीक है, लौकू लखन या फिर लक्ष्मण भगवान। तो आपको पता है लक्ष्मण भगवान ने शूर्पणखा की नाक काट दी थी। तो नाक काट दी थी शूर्पणखा की किन्होंने? लक्ष्मण भगवान ने यानी लखन ने। तो आपको याद हो जाएगा नाक काट फॉर नॉक्टो समुदाय। तो याद रखिएगा आप ऐसे कि यह उत्सव जो है यह नॉक्टो समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला लोंगटे उत्सव और साथ ही साथ न्योकुम उत्सव, ये दोनों के दोनों निशी समुदाय द्वारा मनाए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए लौंगटे, लौंगटे में आपको शब्द मिल जाएगा लौंग। लौंग की बात हो रही है तो ऐसा समझिए लौंग सुपारी ये सब नशे की चीज़ें हैं, नशा फॉर निशी हो जाएगा याद। और न्योकुम में न्यो शब्द आपको मिल जाएगा, न आधा ना या में लगा हुआ है, जैसे निशी में भी आधा ना या में लगा हुआ है। तो आप ऐसे दोनों को याद रख सकते हो कि ये दोनों उत्सव जो है निशी समुदाय द्वारा मनाए जाते हैं। नेक्स्ट है रेह उत्सव, और ये मनाया जाता है इंदू मिसमिस समुदाय द्वारा। तो रेह को राह करते हैं, और आपने देखा होगा लाइफ में कई बार ऐसा हो जाता है कि इंसान के सामने दो रास्ते आ जाते हैं और इंसान सोचता है कि किस रास्ते में जाए, मतलब कन्फ्यूजन हो जाती है कि कौन से रास्ते में चला जाए कौन से रास्ते में नहीं। तो दो राह होती है, राह फॉर रेह, और इन दो में से एक चलना पड़ता है, तो इन दो फॉर इंदू मिसमिस। तो आप ऐसे याद रखिएगा जो रेह उत्सव है वो इंदू मिसमिस समुदाय द्वारा मनाया जाता है। इसके बाद अगला है सोलुंग उत्सव, जो कि आदि समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो सोलुंग में यहाँ पर देखिए सौ लौ शब्द लिखा हुआ है, सौ लौ द, गा को दा करें तो सौलाद हो जाएगा, तो सलाद में आपको आद शब्द मिल जाएगा, आद फॉर आदि समुदाय। तो याद रखिएगा जो सोलुंग उत्सव है वो आदि समुदाय द्वारा मनाया जाता है।
इसके बाद अगला है होजागिरी उत्सव, जो कि रिंग समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए होजागिरी को याद करने के लिए जौगिरी को करते हैं जौहरी, और रिंग खरीदना है अगर सोने की तो जौहरी के पास जाना पड़ेगा। तो याद रखिएगा होजागिरी उत्सव जो है यह मनाया जाता है रिंग समुदाय द्वारा। फिर अगला है बीजू उत्सव, जो कि मनाया जाता है चकमा समुदाय द्वारा। तो आपने देखा होगा जब इंसान कई सारे फल खाता है तो उसमें से बीज भी मिलते हैं, है ना। जैसे तरबूज हो गया, तरबूज खाते हैं तो मुंह में बीज भी आ जाते हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि फल चखते हैं तो चखने पर बीज मुंह में आ जाते हैं, तो चखना फॉर चकमा समुदाय। तो बीजू उत्सव जो है ये चकमा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है नगोब जतारा उत्सव, और ये मनाया जाता है गोंड समुदाय द्वारा। तो यहाँ पर देखिए नगोब, गोब को करते हैं गोंड, ठीक है, नगोब गोंड, तो याद हो जाएगा आपको ऐसे कि नगोब जतारा उत्सव जो है ये गोंड समुदाय द्वारा मनाया जाता है। इससे पहले मतलब दो पॉइंट पहले आपको कोयल की आवाज़ सुनाई दे रही होगी थोड़ा बहुत, तो उसमें मैं आपको एक पॉइंट याद करवा देता हूँ। यहाँ पर आता है मेधराम जगन्ना उत्सव, जो कि कोया समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर से देखिए कोयल की आवाज़ आ रही होगी थोड़ा सा बैकग्राउंड में। तो यहाँ पर देखिए कोया को कोयल करते हैं, है ना, और मेधराम जगन्ना, तो मेधराम में यहाँ पर माँ धा और रा शब्द लिखा हूँ। माधर मतलब मधुर, तो मधुर आवाज़ होती है किसकी? कोयल की। कोयल की आवाज़ मधुर होती है, कोयल फॉर कोया समुदाय और मधुर फॉर मेधराम। तो याद रखिएगा मेधराम जगन्ना उत्सव जो है ये कोया समुदाय द्वारा मनाया जाता है, है ना। कोयल की भी अच्छी टाइमिंग थी, आवाज़ आपको थोड़ी बहुत सुनाई दे रही होगी। इसके बाद जो अगला पॉइंट है वो है साकेवा उत्सव, जो कि किरात खम्भू रामा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो यहाँ पर देखिए साकेवा यानी सारे कौवा, और किरात को करते हैं बारात। तो जाहिर सी बात है अगर सारे कौवे आ रहे हैं तो आप ऐसा बोल सकते हैं ना कि सारे कौवों की बारात आ रही है, है ना, कौवों की बारात आ रही है। तो आप ऐसे याद रखिएगा साकेवा उत्सव जो है ये किरात खम्भू रामा समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है सोनम लोछर उत्सव, जिसको सोनम लोसर उत्सव भी बोलते हैं, और ये मनाया जाता है तमांग समुदाय द्वारा। तो यहाँ पर देखिए तमांग में आपको माघ शब्द मिल जाएगा। माघ में सिंदूर शादी के समय पड़ता है, है ना। तो यहाँ पर देखिए सोनम में सोना, तो जाहिर सी बात है जो वधू होती है, जो कन्या होती है, वो बहुत सारा सोना भी पहनकर रखती है। तो याद रखिएगा सोनम लोसर उत्सव जो है ये तमांग समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला जो है ये है लोसांग उत्सव, और ये मनाया जाता है भूटिया समुदाय द्वारा। तो लोसांग में आपको लाश, लाश शब्द मिल जाएगा, यानी डेड बॉडी। और भूत तो जाहिर सी बात है आपको पता है डेड बॉडी होने के बाद ही भूत बनेंगे, तो आप ऐसे याद रखिएगा कि लोसांग उत्सव जो है ये भूटिया समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है सेक्रेनई उत्सव, और ये अंगामी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। तो सेक्रेनई में सेके मतलब सेंकने की बात हो रही है, और सेकेंगे किसमें? आग में, है ना। अगर कोई भी चीज़ सेंकनी है तो उसको आग में सेकेंगे, तो आग फॉर अंगामी समुदाय। तो सेक्रेनई उत्सव जो है वो अंगामी समुदाय द्वारा मनाया जाता है।
फिर अगला जो उत्सव है वो है यामसे उत्सव और ये मनाया जाता है पोखरी समुदाय द्वारा। तो यहाँ पर देखिए याम से, याम से में आपको शब्द मिल जाएगा यम यानी आम, याम से यानी आम से, और आम क्या करता है, पकता है, तो पकना फॉर पोखरी है ना, आम पक रही, पक रही फॉर पोखरी। तो याद रखिएगा यामसे उत्सव जो है ये पोखरी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है पंथी उत्सव और ये मनाया जाता है सतनामी समुदाय द्वारा। तो पंथी को पंछी करते हैं और पंछी बैठता है पेड़ के तना में, तो तना शब्द यहाँ पर सा के बाद आपको मिल जाएगा सतनामी में, सा के बाद तना। तो याद रखिएगा पंथी उत्सव जो है सतनामी समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है गौर मारिया उत्सव और ये मारिया समुदाय द्वारा मनाया जाता है, तो Trick बताने की जरूरत नहीं है, मारिया मारिया में दोनों मैच हो रहा है तो आप ऐसे याद रखिएगा। फिर राउत नाच है, ये यादव समुदाय द्वारा मनाया जाता है, तो राउत नाच, राउत को रट, ठीक है, राउट यानी रटने की बात और यादव में याद, तो लोग रट रट के भी याद करते हैं। मैं आपको Trick से याद करवा देता हूँ क्योंकि इतना ज़्यादा जो पॉइंट है आप याद तो कर नहीं पाओगे रट के, तो Trick से याद रखिए। तो आप ऐसे याद रखिएगा रट के भी लोग याद करते हैं। तो राउत नाच जो उत्सव है ये यादव समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला है सुआ उत्सव और ये मनाया जाता है गोंड समुदाय द्वारा। तो सुआ जिसको पैरट भी बोलते हैं और पैरट में आपको पैर शब्द मिल जाएगा, तो पैर किसके छूते हैं, गॉड के यानी भगवान के। तो आप ऐसे याद रखिएगा सुआ उत्सव जो है ये गोंड समुदाय द्वारा मनाया जाता है। फिर अगला जो उत्सव है वो है लोसर उत्सव और ये मनाया जाता है मोनपा और भूटिया समुदाय द्वारा, ठीक है। तो लोसर में आपको शब्द मिल जाएगा लो सर, यानी सर मतलब टीचर की बात हो रही है, तो कोई बोल रहा है कि लो सर, टीचर को कुछ दे रहा है, तो जाहिर सी बात है हो सकता है स्टूडेंट जो है वो पैसे दे रहे हो सर को, उनकी फीस दे रहे हो, तो पैसे दे रहे हो मतलब मनी दे रहे हैं, मनी फॉर मोनपा। और अगर सर मनी लेने से मना करें कि मैं फ़ीस नहीं लूँगा, ऐसे ही पढ़ा रहा हूँ, तो फिर क्या करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो बोल देते हैं सर ये आपकी फ़ीस नहीं है बल्कि ये मेरी तरफ से आपके लिए एक छोटा सा भेंट है, तो भेंट फॉर भूटिया। तो आप ऐसे याद रखिएगा लोसर उत्सव जो है मोनपा और भूटिया समुदाय द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट है मोसू उत्सव और ये मनाया जाता है एओ जनजाति द्वारा। साथ ही साथ जो नगाड़ा उत्सव है ये मनाया जाता है रेंगमा जनजाति द्वारा। तो इन दोनों की Trick मैं नहीं बना पाया हूँ, तो इनको आपको खुद से याद रखना है। और इससे पहले मैंने एक पॉइंट आपको बताया था मेधराम जगन्ना या फिर मेधराम जतारा उत्सव जो कि कोया जनजाति द्वारा मनाया जाता था। मैंने आपको बताया था मेधराम में आपको मधुर शब्द मिल जाएगा, मतलब मधुर शब्द, और मधुर होती है कोयल की आवाज़, कोयल फॉर कोया। तो मैंने इससे पहले एक टॉपिक अपलोड किया था जो कि एग्जाम के पर्पज़ से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक था। वो टॉपिक था कि कौन सा उत्सव कितने दिन मनाया जाता है। तो यहाँ पर इसके बारे में मुझे पता चला है कि मेधराम जगन्ना जो है ये चार दिनों तक मनाया जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको याद करवा देता हूँ क्योंकि उस वाले वीडियो में याद नहीं करवाया था और मैंने आपको बोला भी था कि जब भी कुछ ऐसा मिलेगा तो मैं आपको याद वहीं पर करवा दूंगा। तो मेधराम जगन्ना चार दिन, तो मेधराम में राम शब्द आपको मिल जाएगा और राम चार भाई थे, है ना, राम भगवान चार भाई थे, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न, तो चार भाई से चार दिन। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि मेधराम जगन्ना उत्सव जो है ये चार दिनों तक मनाया जाता है, ठीक है।
तो इस तरीके से अपनी ये वीडियो कंप्लीट हुई। अब स्टार्टिंग में जो मैंने आपसे प्रश्न पूछे थे उनके उत्तर आप आसानी से दे सकते हो, क्योंकि सभी पॉइंट आपको याद हो चुके हैं। तो जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए। और हाँ, अगर आप इसका फुल एमसीक्यू टेस्ट सॉल्व करना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर जाकर सर्च करिएगा Trick Point क्विज और उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरे द्वारा यूट्यूब पर अपलोड की गई सभी वीडियो के क्विज वहां पर फ्री में सॉल्व करवाए जाते हैं। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।